नमस्ते एजुकेटर्स एंड स्किल क्रिएटर्स, मैं हूं अमरेश और आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं डिजिटल मार्केटिंग कैसे क्रिएटर की लाइफ में इंपैक्ट डालता है। पूरी सीरीज में जब आप इस वीडियो को देखेंगे तो आप काफी कुछ सीख पाएंगे और काफी कुछ आपको समझने को मिलेगा केस स्टडी से। एक एग्जांपल देता हूं कि विराट कोहली जितना महीने के इंस्टाग्राम से स्पॉन्सरशिप के थ्रू पैसा कमा लेते हैं, शायद वो कई सालों तक क्रिकेट से पैसा ना कमा पाए उतना। ये है डिजिटल मार्केटिंग और सोशल मीडिया की पावर। इस जर्नी में मुझे दो टीचर मिले, एक थे शर्मा जी और एक थे वर्मा जी। वर्मा जी को भी मैंने डिजिटल मार्केटिंग के बारे में समझाया और शर्मा जी को भी समझाया मैंने। शर्मा जी भी अपने क्षेत्र में बहुत पॉपुलर थे और वर्मा सर भी बहुत पॉपुलर थे। मैंने वर्मा सर को समझाया कि सर आप इस चीज़ को डिजिटली लाना शुरू करिए। बहुत सारे बच्चे जो सिर्फ आपका जो रेडियस है वो दस किलोमीटर के अंदर अंदर में है, लेकिन जब आप डिजिटली आएंगे तो आपका रेडियस जो है पूरे भारतवर्ष और यहाँ तक कि विश्व के बच्चों को आप टच कर पाएंगे। शर्मा जी को भी मैं यही बातें करता था, लेकिन वो कहते थे अरे अमरेश ये सब हवा की बातें हैं, हवा में रह जाती हैं, जमीन पे आओ। मैं सुन के स्माइल करता था। कुछ टाइम बीता, धीरे धीरे बीता और वर्मा जी ने इस चीज़ को अडॉप्ट किया और आज वर्मा जी के खुद के ऑनलाइन पे अपना एक बहुत बड़ा इंस्टीट्यूट है जहां पे उनकी रेवेन्यू महीने की करोड़ों में आती है। वहीं पे शर्मा जी आज भी साल दर साल बीतने के बाद कहते हैं अरे अमरेश ये सब हवा की बातें हैं। <laughs> तो दोनों ही टीचर अपनी जगह अच्छे हैं, लेकिन वर्मा जी ने टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट किया और पूरे भारतवर्ष में समझे और उन्होंने डिजिटल मार्केटिंग को सही से समझा कि किस तरीके से डिजिटल मार्केटिंग वर्क करती है। और पूरी इस वीडियो में मैं आपको बताना चाहूँगा कि डिजिटल मार्केटिंग में कौन कौन से एस्पेक्ट हैं जो आपके लिए बहुत हेल्पफुल है, जिनसे आप आगे बढ़ सकते हैं। तो सबसे पहले समझते हैं डिजिटल मार्केटिंग है क्या। डिजिटल मार्केटिंग से अगर डिजिटल वर्ड हटा दें तो मार्केटिंग नाम का एक टर्म्स आता है जो आपने अपने स्कूल, कॉलेजेस, इंस्टीट्यूट्स इन सभी को अगर आप देखें तो बाहर जा जा के लोग बड़े बड़े फ्लेक्स लगाते हैं, पैम्पलेट्स बांटते हैं, बैनर लगाते हैं, होर्डिंग्स लगाते हैं। इस पे लाखों का खर्चा आता है, खर्चा भी आता है, लेकिन स्टूडेंट्स स्कूल्स में, इंस्टीट्यूट में बच्चे आ जाते हैं तो टीचर को लगता है चलो भाई हमारी रेवेन्यू का अगर तीस परसेंट पार्ट एडवर्टीजमेंट में जा रहा है तो कोई बात नहीं, साल दर साल बच्चे इससे आ रहे हैं। लेकिन समझने वाली बात यह है कि जिस जगह पे आपने होर्डिंग लगाई वहां पे दस परसेंट स्टूडेंट ने देखा और बाकी ऐसे लोग देख रहे हैं जिसका आपके कोचिंग इंस्टीट्यूट्स या उस कोर्सेज से कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि इसमें कोई ट्रैकिंग सिस्टम नहीं है। मतलब आप इसमें ट्रैक नहीं कर सकते कि आपने जहां होर्डिंग लगाई कितने लोगों तक हमारा मैसेज पहुंचा और कितने टारगेटेड लोगों तक हमारा मैसेज पहुंचा। तो ये है सिर्फ मार्केटिंग। लेकिन अगर आप इसमें डिजिटल चीजों को जोड़ दें तो जैसे ही डिजिटल जुड़ जाता है तो ये सारी चीजें सोशल मीडिया और google ads के थ्रू मार्केटिंग होना शुरू हो जाती है कि भैया सबसे पहली चीज आप हर चीज को ट्रैक कर पाएंगे, यानी कि आप कम बजट में टारगेटेड ऑडियंस तक पहुंच पाएंगे। फॉर एग्जाम्पल आपका एक एस एस सी का कोचिंग सेंटर है आ, कोई भी एक एक्स वाई सिटी में या फिर जगह पे, आपने पर्टिकुलर उस एरिया के बच्चों को ही वो ऐड दिखा रहा है, तो आप अपना कैंपेन में ये चीज सेट कर सकते हैं कि भैया मुझे पर्टिकुलर इस एरिया के बच्चों को ही ये एस एस सी का ऐड दिखाना है, उसकी एज ये होनी चाहिए, या वो फर्स्ट ईयर में अभी आया हो, सेकेंड ईयर में आया हो, या रिसेंटली उसने जो है ग्रेजुएशन कंप्लीट करी हो। मीन्स कि आप बहुत सारे पैरामीटर सेट करके आप टारगेट ऑडियंस बना सकते हैं। और यही एक सबसे अच्छी खास बात यह है कि आपको सेटिस्फेक्शन मिलता है कि अगर मेरे पोस्ट पे टारगेटेड ऑडियंस पे पाँच सौ लाइक है तो नब्बे परसेंट एक्यूरेसी ये है कि वो लोग जो कहीं ना कहीं एस एस सी की कोचिंग में इंटरेस्टेड हैं वही आए होंगे। या फिर मैं स्किल की बात करूं कि आपका कोई योगा सेंटर है और आपने देखा कि भैया मुझे उन लोगों को टारगेट करना है जो फिट होना चाहते हैं, जो योगा सीखना चाहते हैं, तो आप तो बोलेंगे सर हम तो बाहर होर्डिंग लगा देंगे, भारत में हर कोई जो है वो अपनी शारीरिक स्थिति से या कमजोरियों से, हेल्थ से, इश्यूज से परेशान है, तो सबको ही जरूरत है। लेकिन सबको जरूरत होती तो हर कोई योगा सेंटर और जिम में पहुंचता नहीं है। तो जब आप डिजिटल मार्केटिंग कैंपेन के थ्रू करेंगे तो वो लोग जो मोर एंड मोर इंटरेस्टेड हैं, जो योगा ट्रेनर ढूंढ रहे हैं या फिर जिनको आसपास नियरेस्ट कोई सेंटर चाहिए, ऑनलाइन कोचिंग चाहिए, तो वो लोग आपके लाइक प्रोफाइल पे आएंगे और आप एक टारगेट ऑडियंस गेन कर पाएंगे। तो सिंपली समझिए कि डिजिटल मार्केटिंग का मतलब यह है कि सोशल मीडिया के जितने भी प्लेटफॉर्म, चाहे वो यूट्यूब हो, फेसबुक हो, इंस्टाग्राम हो, गूगल हो, इन सभी प्लेटफॉर्म्स पे अपनी मार्केटिंग करना, इसे हम डिजिटल मार्केटिंग कहते हैं। अब बात आती है कि डिजिटल मार्केटिंग काम कैसे करता है। तो सबसे पहले समझिए कि सबसे पहला एस्पेक्ट आता है सोशल मीडिया मार्केटिंग, जो कि मैं आगे आगे की वीडियो में आपको बताऊंगा डिटेल्ड में। बट यहाँ पे समझिए कि जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, पहली वहां मार्केटिंग, दूसरा पे पर क्लिक, पर्टिकुलर क्लिक के अकॉर्डिंग आपको पैसा देना होगा। नेक्स्ट है search engine optimization, यानी कि आप अपने कंटेंट को ऐसा ऑप्टिमाइज करते हैं कि ऑर्गेनिकली ये सभी लोगों तक पहुंच जाए जिनको इसकी जरूरत है। इस पर भी मैं डिटेल में आपको वीडियो में समझाऊंगा। नेक्स्ट है कंटेंट मार्केटिंग। जैसा मान लीजिए कि लोग जानना चाहते हैं कि भाई आई ए एस के एग्जामिनेशन में क्या क्या लाइक क्राइटेरिया है, सब्जेक्ट कौन सा है, तो बहुत सारे लोग इसके ऊपर एक व्लॉग लिख के रखते हैं कि लोग व्लॉग पढ़ते हैं और वहीं पे एक आई ए एस का कोचिंग का ऐड होता है, उस पर क्लिक क्लिक करके वो कोचिंग ज्वाइन करते हैं। तो इसे कंटेंट मार्केटिंग कहा जाता है। ये भी दो टाइप से होते हैं, एक है व्लॉग और दूसरा है वीडियो के माध्यम से, जिसमें आज के रेट में उन्यासी परसेंट इंपॉर्टेंट रोल जो है वीडियो का है, जिस चीज में आप ऑलरेडी एक्सपर्ट हैं। नेक्स्ट होता है ईमेल मार्केटिंग के थ्रू। अब ये ईमेल मार्केटिंग क्या है, तो आजकल हर स्टूडेंट सबका अपना एक ईमेल आईडी है, आपकी भी अपनी खुद की एक ईमेल आईडी है। आप सुबह उठ के या पूरे दिन भर में मेल चेक करते हैं कि भाई आ, किस तरीके से किसी ने मुझे रीच आउट कराओ। वैसे ही स्टूडेंट का भी एक मेल आईडी है, जैसा उनका फोन नंबर इंपॉर्टेंट है वैसे ही आज के डेट में ईमेल आईडी भी उतनी इंपॉर्टेंट है। तो लोग इसको ईमेल मार्केटिंग के थ्रू करते हैं। आपने देखा होगा आपके टैब में एक प्रमोशनल ईमेल हमेशा आता है कि भैया आप ये कोर्सेज ज्वाइन कर लीजिए, अगर आप टीचर हैं तो आप बोलेंगे ये प्लेटफॉर्म ले लीजिए हमारा। तो ऐसे मेल्स आपको बहुत सारे प्रॉम्प्ट होंगे। तो इन मेल्स के थ्रू लोग रीच आउट करते हैं। जैसे मान लीजिए आपका स्टूडेंट है, किसी ने आपसे योगा की एक क्लास ले ली, तीन महीने का सेशंस, अब उसका ईमेल आईडी आपके पास है, अब आप उसको मेल भेजते हैं हर तीन महीने बाद कि हम एक नया सेंटर ओपन कर रहे हैं, या फिर हम एक नया प्रोग्राम लेके आ रहे हैं, या फिर हम टूर योगा करना चाहते हैं। तो जब आप उसको मेल के थ्रू रीच आउट करते हैं, बताते रहते हैं, तो सामने वाला मेल देख के कॉल कर लेता है कि यार मुझे तो इस मेल पे जाना है, फिर मेल पे अप्रूवल लेके वो आपकी पेमेंट करके नेक्स्ट कोर्स में इनरोल कर लेता है। तो ये एक बहुत अच्छी मार्केटिंग स्ट्रेटजी है। उसके बाद है एफिलिएट मार्केटिंग। ज़्यादातर ये एकेडमिक में नहीं लेकिन स्किल वालों में बहुत होता है, क्योंकि स्किल कोर्सेज की ना एफिलिएट्स बहुत होते हैं। तो जैसे मान लीजिए आपके दस स्टूडेंट है, आपने दसों बच्चों को बोला कि बेटा तुम अगर नए नए स्टूडेंट लेके आओगे तो हर बच्चों पे मैं तुम्हें हज़ार रुपये दूंगा या दस परसेंट दूंगा। खैर मैं आपको बता दूं, ये तो हमारे टाइम पे ऑफलाइन भी होता था एकेडमिक में, जब हम लोग तीन सौ रुपये महीने की ट्यूशन पढ़ते थे तो हमारे मास्टर जी कहते थे कि अगर कोई स्टूडेंट तुम लेके आओगे तो पहले महीने का सौ रुपये या दो सौ रुपये मैं तुम्हें दूंगा। तो हम लोग अपने दोस्तों को लेके उसी कोचिंग में आ जाया करते थे। तो ये सिस्टम बहुत पुराना है, लेकिन अब इसे डिजिटल माध्यम से, टेक्नोलॉजी के माध्यम से आसान किया गया है, ट्रांसपेरेंसी करी गई है। और एक नेक्स्ट होता है ऐप डेवलपमेंट की जब आप डिजिटली सारी चीजें पढ़ा रहे हैं, सिखा रहे हैं, तो आपका खुद का एक एप्लीकेशन होना चाहिए जहां पे आपके खुद की ऑडियंस रिवॉल्व हो, आप उनको नई नई चीजें दें, चाहे वो ब्लॉग के माध्यम से हो, वीडियो के माध्यम से हो, या फिर कोई लाइव कंटेंट के माध्यम से हो, जिनसे आप अपनी मार्केटिंग को हमेशा बरकरार रख सकते हैं। एप्लीकेशंस आपने देखा होगा हमारे साथ कितने एजुकेटर्स, स्किल क्रिएटर्स जुड़े हुए हैं जिन्होंने classplus के थ्रू अपनी खुद की एप्लीकेशन भी बनाई है। तो एट the end अगर मैं आपको आसान भाषा में समझाऊं तो डिजिटल मार्केटिंग का सीधा शब्द यह है कि वो सब मार्केटिंग जिसमें पेपर का कोई यूज नहीं है और आप सारी चीजें डिजिटली करते हो सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे और गूगल पे, इसे डिजिटल मार्केटिंग कहते हैं। और मैं आपको ये कह सकता हूं कि आज के डेट में डिजिटल मार्केटिंग बहुत ही सक्सेसफुल है और ये बिजनेस को टेन एक्स ग्रो करके देती है, स्केल बड़ा कर देती है, प्रॉफिट का मार्जिन जो है वो बढ़ा देती है और आप आराम से चैन की जिंदगी सो सकते हैं विदाउट एनी झंझट। So thank you so much guys इस वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए। सीरीज की नेक्स्ट वीडियो में मैं मिलता हूँ, तब तक के लिए धन्यवाद।